नमस्कार modi जी, मैं नरेंद्र कुमार विठोबा जी अलसावार, मैं मारकंडा तीर्थ क्षेत्र गढ़चिरौली से बात कर रहा हूँ, विधानसभा अड़सठ से। मेरा आपसे एक सवाल है सर, आपकी सरकार आने के बाद माओवाद और नक्सलवाद का खौफ हमारे क्षेत्र में कम हो गया, लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि मीडिया इसकी बिल्कुल चर्चा ही नहीं करता। हमारे कार्यकर्ता भी इस बारे में ज़्यादा बात नहीं करते। आप इस वास्तव को कैसे देखते हैं सर जी? नमस्कार।
मुझे अच्छा लगा कि हमारे कार्यकर्ता देश में क्या हो और कैसे बदलाव आ रहा है उसे अच्छी तरह पहचान रहे हैं। एक समय था जब पूर्व प्रधानमंत्री ने खुद कहा था कि माओवाद देश पर हावी हो रहा है और आज आपने सही कहा है कि देश भर में नक्सलवाद, माओवाद का खौफ कम हो रहा है। देखिए, कोई भी क्षेत्र स्वयं को माओवाद प्रभावित इलाका कहलाना पसंद नहीं करता है। स्थानीय लोगों की मानसिकता पर इसका बहुत ही विपरीत प्रभाव पड़ता है। लेकिन आपको ये जानकर अत्यंत प्रसन्नता होगी कि आज माओवाद पीछे चला गया है, डरता है, भाग रहा है और विकासवाद आगे बढ़ रहा है, हिम्मत के साथ, योजना के साथ आगे बढ़ रहा है। माओवादी अपने हिंसा के मार्ग से लोगों को विकास से वंचित रखने का काम करते हैं, फिर चाहे वो सड़क हो, स्कूल हो या बिजली हो। हमने ना सिर्फ इनकी हिंसा को उनकी ही भाषा में मुंह तोड़ जवाब दिया, लेकिन लोगों को विकास से वंचित रखने के उनके मंसूबों को भी नाकाम कर दिया। इस क्षेत्रों के गरीब लोगों के जीवन में आमूलचूल परिवर्तन लाने के लिए यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर और सामाजिक सशक्तिकरण पर लगातार बल दिया जा रहा है। और जब भी माओवादियों के खिलाफ लड़ाई की बात उठती है तो मैं सबसे पहले अपने सुरक्षा बल के बहादुर जवानों को नमन करता हूं, क्योंकि जनता जनार्दन की शांति और कुशलता बरकरार रखने के लिए वे सदा ही चौकन्ने रहते हैं। उनके साहसिक प्रयासों और हमारी सरकार द्वारा उठाए गए कदमों के चलते पिछले चार साढ़े चार वर्षों में माओवादी हिंसा में आई गिरावट को देखकर आज हर भारतीय के मन में एक नया विश्वास, नई आशा पैदा हुई है। भौगोलिक तौर पर भी माओवादी हिंसा का प्रभाव काफी हद तक कम हो गया है।
माओवाद प्रभावित जिलों की संख्या अब पहले के 126 के घटकर सिर्फ 90 रह गई है। इतना ही नहीं, पहले के 36 सबसे प्रभावित यानी खूंखार मान जाते थे, वो भी अब घट करके 30 पर आए हैं। माओवाद प्रभावित जिलों में करीब साढ़े चार हजार किलोमीटर से अधिक सड़क का निर्माण किया जा चुका है। पहले शायद ही कोई ये सोच सकता था कि इन किला इन इलाकों में भी इस स्पीड और स्केल से काम हो सकता है। कनेक्टिविटी का दायरा बढ़ाने के लिए करीब 2400 मोबाइल टावर स्थापित किए गए हैं। इसके अलावा 4000 और टावर्स स्थापित करने को मंजूरी दी जा चुकी है। जब हमने कार्यभार संभाला था तब माओवादी हिंसा का हिंसा से सबसे अधिक प्रभावित रहे जिलों में से 11 में एक भी केंद्रीय विद्यालय नहीं था। वहां आज 8 नए केंद्रीय विद्यालय और 5 नए जवाहर नवोदय विद्यालय बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन दे रहे हैं। माओवाद से प्रभावित इलाकों में बैंकों की पहुंच सीमित थी। माओवादी हिंसा से सर्वाधिक प्रभावित जिलों में बड़ी संख्या में बैंकों के ब्रांच और एटीएम खोलने की पहल की गई है। आज देश देख रहा है कि माओवाद को हारने की हमारी जो हराने की जो हमारी व्यूह रचना है वो कामयाब हो रही है।